यह एक मज़ेदार तरीका है बच्चों को युग्म शब्द सिखाने में मदद करने का। आप तीन शब्दों को बोल सकते हैं, दो जो तुकबंदी करते हैं और एक जो नहीं, और उनसे पूछें कि कौन से दो शब्द हैं जो तुकबंदी करते हैं। उदाहरण के लिए आप कह सकते हैं, तीन में से कौन से दो शब्द हैं जो तुकबंदी करते हैं? चल, कल और हट। जब बच्चा कहता है चल और कल, आप कह सकते हैं यह सही है, चल और कल तुकांत शब्द हैं क्योंकि वे एक ही ध्वनि के साथ समाप्त होते हैं। या आप कह सकते हैं इनमें से कौन से शब्द तुकबंदी करते हैं? कब, सब और नल। और बच्चा कह सकता है कब और सब। यदि बच्चे को परेशानी है तो आप शब्दों को धीरे और स्पष्ट रूप से दोहरा सकते हैं। आप यह भी समझा सकते हैं कि उन्हें सुनने के लिए अंत ध्वनियों को सुनने की आवश्यकता है जो एक समान है। उदाहरण के लिए आप कह सकते हैं, हमारे शब्द हैं कब, सब और नल। नल अंत होता है ल से, लेकिन कब और सब दोनों अंत होते हैं ब से, इसीलिए कब और सब तुकांत शब्द हैं। यह गतिविधि उन्हें तुकबंद शब्दों की पहचान करने में मदद करेगी।